कोई दिक्कत? साढ़े चार महीना खत्म, बचा हुआ कहां है? जरा बचा हुआ टाइम को जरा देख ले। मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, एक दो तीन चार पांच छह, एक सौ अस्सी दिन, सिक्स मंथ्स। आज से बस छह महीना। इस छह महीना में SDM या तो सड़क पे, बस छह महीना, अब नौ महीना भी नहीं है। समय कैसे भाग रहा है आपको पता भी नहीं चला। कभी आपने बैठ के मुड़ के रुक के देखने की भी कोशिश नहीं की है। हम क्या देखने की कोशिश करते हैं? अच्छा आनंद क्या आता है? एक हजार से पंद्रह सौ, आहा इतना सीट आ रहा, आ रहा तेरा नहीं आएगा, टेंशन तू नहीं ले, तेरा कभी नहीं आएगा। सेंटर पॉइंट पे रखो ना नजर, चिड़िया की आंख को नहीं, डायरेक्ट किसको, आंख के अंदर जो पॉइंट है ना, बस उस पर क्लिक करो। असली तो मजा वहां है, असली मजा यहां है। सुख दुख दर्द सब कुछ यहां है, यहां कहां मजा है? ये तो खुद चल के मेरे पास आएगा, और जो खुद चल के पास आएगा, हम वो बेवकूफ हैं, हम चल के यहां जा रहे हैं। हमको आना चाहिए था यहां पे, यहां देख लें एक बार आकलन करके क्या है। लेकिन खैर छोड़ो sujeet sir, उससे क्या काम आपको है, छोड़िए ना, हम लोग पढ़ ही लेंगे। चले, कोई दिक्कत यहां तक, कोई समस्या? आप अच्छे से समझ गए ना? और एक बार आपको घर में भी जाके करना होगा। अब बात रही कि ज्यादा से ज्यादा सीट आता है तो संभावनाएं ज्यादा बन जाती है सिलेक्शन होने की। अब यहां पे sujeet sir हमको पहुंचाने के लिए आप करोगे क्या, और हम अपने आप में क्या करें कि किसी भी हालत में एक सीट आज बुक कर दें। यहां पे कुछ ऐसी हमें बुद्धि बताओ, कुछ ऐसा उपाय बताओ, कुछ ऐसा जुगाड़ बताओ जिससे यहां से यहां तक आ सके। क्योंकि आप सब कुछ तो बता दिए, दर्द तो दे ही दिए, टेंशन तो आप दे ही दिए हमको सुबह सुबह, लेकिन यहां तक कैसे पहुंचे? क्योंकि पढ़ाने से क्या फायदा जब सिलेक्शन ही नहीं होगा। पढ़ाने से क्या फायदा जब आप सर्विसिंग ही नहीं कर रहे हैं। एक दिन भी बताइए, दिल पे हाथ रखिए, हमको साक्षी मानिए और बताइए आप सर्विसिंग किसी दिन किए हैं? कभी बैठ के आकलन किए हो? आज कर लीजिए, पूरा क्लास आज बंद कर देंगे हम, लेकिन आज सर्विसिंग कीजिए। एक बार बैठ के अपने ऊपर आत्ममंथन कीजिए, एक घंटा मात्र, एक घंटा। आपका रूह ना कपा देगा तो मेरा नाम बदल दीजिएगा।
आपकी आंखों से आंसू ना गिर जाए तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा। बस यह सोचना है कि मेरे जीवन से कितना वक्त गुजर गया, इस पे फोकस रखना है, और मेरे जीवन में अब कितना वक्त बचा हुआ है। दोनों पहली बार है इतिहास में, BPSC के इतिहास में, जब इंसान को पता है, एस्पिरेंट्स को पता है, क्योंकि इससे पहले अब तक नहीं पता होता था कब एग्जाम होगा। इस बार पता है सितंबर को एग्जाम है। अगस्त आपका एंडिंग पॉइंट है। अगस्त के खत्म होते ही जिंदगी लॉक हो जाएगी जाके, चाह के भी आप कुछ नहीं कर पाइएगा। जिसका BPSC नहीं हुआ ना, उसका कुछ भी नहीं होगा। और अगर हो भी गया ना गलती से, तो उसे सुकून कभी नहीं मिल सकता, ना खुशी मिल सकती है। बेचैनी हर पल उसे मार के रखेगी। यकीन मानो, आप किसी पोस्ट पे चल जाओ, एक BPSC अधिकारी आएगा, आपको ऐसे करके प्रणाम करना ही पड़ेगा, सर नमस्ते। और ये सर हमेशा हमेशा के लिए उन लोगों के पास झुकना चाहिए जिनके पास ज्ञान हो, आपसे ज्यादा उम्र में बड़ी नहीं, ज्ञान में बड़े हो। और यहां यह हालात है कि जो बैठा हुआ अधिकारी है उससे ज्यादा नॉलेज आपके पास है, लेकिन आप समझ ही नहीं पाए। इसमें कोई क्या कर सकता है? तनिक जरा सोच के देखिए एक बार। क्लियर हो गया यहां तक मामला फिट? तीसरा, अब यहां एक सीट बुक करना है। अगर कोई इंसान को एक सीट बुक करना है, वो कैसे बुक करेगा? आईआरसीटीसी के वेबसाइट पे जाएगा, है कि नहीं? प्रोसेस तो यही है ना। उसके बाद उसे पता यह होना चाहिए कि हमें जाना कहां से कहां तक है। दूसरा प्रोसेस, पकड़ना मेरी बात को। तीसरा प्रोसेस उसका क्या है, जाना कहां तक है। तीसरा प्रोसेस है कि कौन से कंपार्टमेंट में जाना है, जनरल क्लास में जाना है, स्लीपर क्लास में जाना है, एसी क्लास में जाना है, किस में जाना है, उसके हिसाब से चूज करना है सीट। तीसरा, कब जाना है। बस इतना अगर कंफर्म है तो उसका सीट कंफर्म है, धरती पे कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि पास में पैसा तो है ही है, तभी तो वहां आईआरसीटीसी के वेबसाइट पे गया, नॉलेज है तभी तो आप BPSC की तैयारी कर रहे हैं। इसका मतलब है कि यहां पे दो चीज पे ध्यान रखना है, एक ध्यान रखना है sujeet sir पीटी पे, और दूसरा जो याद रखना है, ध्यान रखना है Answer Writing पे।
ये दो जिनका स्ट्रोंग होगा, एक सीट पक्का है, धरती पे किसी का ना हो, मिल ले मुझसे आके। Answer Writing स्ट्रोंग होना जरूरी है। अभी पूरा प्रूफ दे देता हूं आपको। अब पीटी में sujeet sir, पीटी का तो इतिहास लंबा है, मन तो कभी-कभी करता है ना गुस्से से कि हल्का सा गाल में थोड़ा सा हल्का सा झटका दूं। अब समझ झटका कैसे दिया जाता है? हाँ, हल्का सा झटका। आपको लाना कितना जी, सबको पता है sujeet sir हंड्रेड ले आएंगे, सेफ जोन में रहेंगे। किसी इंसान को पूछिए कि हंड्रेड से ज्यादा लाना है उसको या नहीं, बोलेगा नहीं, हंड्रेड आ गया तो इसका मतलब सिलेक्शन कंफर्म है, यहां पे आना तय है मेंस में। इतना बड़ा दिमाग का पैदल इंसान होता है, आप अंदाजा नहीं लगाइएगा। जब आपको हंड्रेड लाना है तो इसके लिए क्या सारा सब्जेक्ट पढ़ना, क्या स्मार्ट स्टडी इसको कहते हैं? यहां स्मार्ट स्टडी सिर्फ बोलने के लिए, रात भर वीडियो देखने के लिए और फालतू में मोटिवेट होने के लिए, और यहां दिमाग आके बेवकूफ बन जाना। सबसे पहले आप हिस्ट्री को पकड़ो। हिस्ट्री में किसको? मॉडर्न को। एक क्वेश्चन गलत ना होना चाहिए, कसम खुदा की, जीते जी मौत आ जाए। मॉडर्न में एक क्वेश्चन गलत ना होना चाहिए। आपका कॉन्फिडेंस इस तरीके से बूम करेगा ना हॉल में कि देखने वाले का नजारा देखने लायक होगा। जब सर झुकेगा ना, जिसको कहते हैं ना मुड़ी गोतना, जब एक बार सर ऐसे झुकेगा ना तो डायरेक्ट जब तक सिलेक्शन 100 क्रॉस नहीं होगा तब तक सर ऊपर नहीं उठेगा। इसको कहते हैं जज्बा, इसको कहते हैं जुनून और इसको कहते हैं पागलपन। सर झुका दो तो सर तब उठे जब तक हंड्रेड क्रॉस ना कर जाए, निगेटिव हटा के। दूसरी बात, हिस्ट्री के बाद आता है साइंस, जनरल साइंस। साइंस में बायो प्लस फिजिक्स, इस दोनों पे कमान रखना। पता नहीं कब कौन में चला जाए, यहां पे थोड़ा सा कंट्राडिक्ट होते रहता। बायो फिजिक्स से एक क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। लगा दो जान, आसमान जमीन जो उलटना उलट दो, खुद को बर्बाद करना कर दो, बीमारी को लाना है ले आओ घर में। दुनिया बेवकूफ कहती है कहने दो, गाली देती है देने दो, तमाशा जिंदगी बन रही है बनने दो, लेकिन किसी भी हालत में हंड्रेड को क्रॉस करवा दो। तीसरा, बिहार स्पेशल, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। मैं सबकी बात कर रहा हूं, एक क्वेश्चन अगर गलत हो गया तो पाप के समान है, और आप पाप करने धरती पर नहीं आए। अभी आपको डाटा दिखा देते हैं जी आपके आंखों के सामने, कहिएगा बोलना आसान है, करना इससे भी आसान है। लो, कर क्या रहे हो? कौन सा काम है? मजदूरी करने जा रहे हो कहीं? दिहाड़ी करने जाते हो? क्या आराम से दो वक्त का भोजन नहीं मिल रहा है? इससे अच्छा जिंदगी कहां? अरे कमाओगे भी तो दो वक्त का भोजन अच्छे से मिलेगा। देखो ना तुम्हारे सामने खड़े हैं। और ये बेरोजगारी में दो वक्त का भोजन मिल जाना क्या रुई कम है? राणा जी, इससे ज्यादा खुशनसीबी क्या कहते हो आप? कहते हो कि मोटिवेट करो, मैं मोटिवेट कर रहा हूं, मैं तो रियलिटी बता रहा हूं, मुझे तो मोटिवेशन करने ही नहीं आता। तीसरा, करंट अफेयर, डेली न्यूज़पेपर का सहारा ले लो। जिस दिन न्यूज़पेपर का सहारा ले लोगे ना, बाय गॉड आपको कभी भी BPSC बेसहारा नहीं करेगा। बाय गॉड बोला हूं, ध्यान से पकड़ना शब्दों को। और जब तक आप मैगजीन का सहारा लोगे उसी दलदल में रहोगे, हो भी सकता नहीं भी हो सकता, फिर कहीं का नहीं रहोगे। फिर चाहे वो एडिटोरिया हो, स्पीडी हो, घटना चक्र हो, फलाना हो, ढेकाना हो, सबने अपना बाजार स्ट्रांग कर लिया, करोड़ों का टर्नओवर सबके पास है, सबका मालिक मर्सिडीज से घूमता है और उसका पढ़ने वाला सब बेरोजगार होकर सड़क पे बिना चप्पल का घूमता है। शर्म से डूब मरो। ये लोग क्या अपना बनाते हैं करंट? क्या इनकी अपनी हैसियत है बनाने की करंट? न्यूज़पेपर से काट काट के डाल रहे हैं। और आपके पास में है, भगवान बुद्धि भी दिए, विवेक भी दिए, वक्त भी दिए, फिर भी करने के लिए तैयार नहीं। मैं नहीं पढ़ूंगी न्यूज़पेपर। तो आना एक खतरमी में मिलना sujeet sir से। अभी फीस बीस हजार है, उस समय लेंगे चालीस हजार। हम सस्ता पढ़ा के बेरोजगार बनाने वाला खेल नहीं खेलेंगे, वो हमको खेलने आता खेलना। क्लियर हुआ? अब तनिक जो इतनी बात बताया sujeet sir, जरा डाटा भी बता दो ना तो मजा आ जाए। हिस्ट्री में कितना क्वेश्चन, साइंस में कितना क्वेश्चन? पच्चीस से तीस घटा लेंगे। बिहार स्पेशल में कितना क्वेश्चन, करंट अफेयर में कितना क्वेश्चन? तीस से पैंतीस, जरा जोड़ना तो तीस, साठ, पचासी, जोड़ो। पचासी तीस। नहीं आ रहा है। एक सौ दस ही रखते हैं। और पाँच घटा दिए। ये तो एकदम गारंटी 110 है। आपका हंड्रेड में कंफर्म है हो रहा, नब्बे में हो रहा sujeet sir, क्या बात कर रहे हो? क्या अब आपको पॉलिटी पढ़ने की ज़रूरत है? क्या आपको इकोनॉमी पढ़ने की ज़रूरत है? क्या आपको मैथ्स पढ़ने की ज़रूरत है? क्या आपको ज्योग्राफी पढ़ने की ज़रूरत है? कहाँ समय बर्बाद कर रहे हो जी? आपका तो इंग्लिश मीडियम का रिज़ल्ट होता है, Hindi Medium का होता ही नहीं, होगा भी नहीं कभी। तुम्हारा प्रीलिम्स ही नहीं होगा। sujeet sir से पढ़ते रहो मेंस। क्या गलत बोल रहे हैं नाना जी? देखो ना, तुम्हारे पास साइंस है, ये कौन बताए, कौन टॉपर है जो आके बताया आज तक ऐसे? क्या उसको नहीं पता था क्या? अरे उसको भी पता, लेकिन ऐसे बताएगा ना तो उसका वीडियो चलेगा ही नहीं, यूट्यूब पे कोई देखेगा ही नहीं, उसको इरिटेटिंग लगेगा इसी बात। उसको चाहिए ऐसा कि मैंने चार साल तक मैंने कसम खा लिया, जब तक मैं हरी सब्ज़ी तब खाऊँगा जब मैं ऑफिसर बन जाऊँगा। देखो ना एक एक वीडियो, आपको देख देख के हँसी लगेगा। 600 रैंक आया है और चार साल तक हरी सब्ज़ी नहीं खाया, तो किया क्या? मैं उनका भी सम्मान करता हूँ, ऐसा नहीं कि नहीं करता हूँ। कुछ तो रखो यार, कुछ तो रखो, कुछ तो आप लोग दिमाग रखो। चलो उनको तो बोलने का टॉपर है, उनकी बात को कौन काटेगा, वो तो निकल गए बोल के। लेकिन आपका दिमाग क्या है, पैदल है, नहीं भेजा भगवान दिए हैं। अगर हरी सब्ज़ी नहीं खाए तो रोज दिन आलू खाना कैसे खाएगा चार साल कोई आलू? बाकी आप खुद एक समझदार इंसान हैं और मुझे उम्मीद है कि समझिएगा भी आप। कोई दिक्कत यहां तक, कोई समस्या? एक सेकेंड जरा सा रुक जाइए, ये बहुत देर से कॉल कर रहे हैं, बस एक सेकेंड।
कुछ भी समझ सकता है। क्लियर हुआ? अब डाटा है ना, मैं कोई भी बात बताइए जो आसमानी तारा की तरह कर रहा हूं, सब जमीनी स्तर की बात है। हाँ, थोड़ा सा बोलने का लहजा थोड़ा सा टाइट है, क्या करो, है ही मेरा वही है, अंदर से बड़ा सॉफ्ट हूं, मिलोगे ना तो दीवाना बन जाओगे, मिलते ही गले लगा लोगे। तो देखने में ऐसा लगता हूं, बहुत प्यार आएगा, अपनों को भी भूल जाओगे। मैं सही बता रहा हूं, अंदर से एकदम सॉफ्ट हूं, लेकिन बोलता इसलिए हूं क्योंकि अगर आपका सिलेक्शन नहीं आएगा ना तो आपके घर का दीपक बुझ जाएगा, आपके मम्मी पापा का भरोसा खत्म हो जाएगा आपसे, आपकी आने वाला जनरेशन कहेगा पापा क्या किए थे, मम्मी क्या की थी, एक सिलेक्शन भी नहीं ले पाई BPSC में, अंदर से आत्मा तोड़ेगा। अब बताओ कोई आदमी हमारा Hindi Medium वाला इसको भी पढ़ने आ, ये नहीं पढ़ेंगे होगा नहीं होगा तो अबे तू कुछ सब कुछ पढ़ ले तब भी नहीं तेरा होगा है। क्यों Hindi Medium को कटाच कर रहा हूं? क्योंकि आज Hindi Medium का रिजल्ट बद से बदतर स्थिति चला गया। मैं खुद ही Hindi Medium पढ़ाता हूं, लेकिन फिर भी बोलता हूं इसीलिए ताकि आप संभल सकें। अब बताइए सब इसमें है, इसका क्वेश्चन लड़ रहा है, इसमें उम्मीद है, यहां टाइट करके बर्बाद किए हुए हैं। अब Hindi Medium क्या है, बड़ा बड़ा ग्रंथ, बड़ा बड़ा कोचिंग में जा जाके इकोनॉमी का कोचिंग कर रहा है, मैथ्स के लिए आर एस अग्रवाल का किताब पढ़ रहा है टाइम देने के लिए। देखो ना आपके सामने डाटा। अब ज्योग्राफी में इस बार इन्वायरमेंट भी दे दिया, उसको भी तो पढ़ना जरूरी है ना, वहां से क्वेश्चन दे दिया, पढ़ ले तू सब कुछ, कहीं कुछ नहीं होगा तेरा। आपके आंखों के सामने डाटा। सोचो जब चार सब्जेक्ट में मेरा सिलेक्शन हो रहा है तो हम क्या यहां पे जाके ना हम घर के रहते हैं ना घाट के रहते हैं, आंखों के सामने है। आप झल्ला रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, रोइएगा नहीं, आप नहीं रोइएगा तो कौन रोएगा? इंग्लिश मीडियम का लड़का रोएगा क्या? आपको तो रोना है, रोना तो स्टार्ट हो गया, दिन शुरू हो गए बुरे दिन। आ जाइए, आइए ना, आइए बैठ जाइए, जगह दे दीजिए उनको, बैठ जाइए, कहीं भी बैठ जाइए जहां दिल करे। अगर आप नहीं रोइएगा तो कौन रोएगा? ये कौन रोएगा? आप तो काम ही किए हैं रोने वाला। क्या गलत बोल रहे हैं? तो आपको तो रोना ही रोना है, रो लो बैठ के। उसको पता है कि इसको Hindi Medium वाला जो है एक बार दो बार पढ़ता है, हम इसको दस बार पढ़ेंगे, रगड़ेंगे, घीसेंगे और तब तक रगड़ेंगे जब तक पूरा चमक ना आ जाए, और वो निकाल देता। उसका इसमें जाकर देख लीजिए इंग्लिश मीडियम वाले में अगर 110 है तो गारंटी बताता हूं 90 तक मारता है, धरती पे कोई रोक नहीं सकता उसका। अब बाकी यहां तो हो ही जाएगा मामला फिट, इसको पढ़ना थोड़ी, इतना तो बेसिक है ही नॉलेज। और हमारा यहां पे कितना आता है, मिलाते काटते फाड़ते 40-45 नंबर आता है। यहां से तुम कहां से उठा किसमें कैच कर लोगे 50 नंबर, खेल खत्म हो गया। 10 दस, बीस, तीस, चालीस नंबर, दस दस नंबर का सब जगह खेल है। असली हीरा को छोड़ के दस नंबर में जाके टाइम बर्बाद कीजिए, हो गया प्रीलिम्स चौपट। रखो मरो जिंदगी भर। तीन साल से प्रीलिम्स कर रहे थे, अब फिर तीन साल बैठो प्रीलिम्स करने के लिए, होगा नहीं तेरा प्रीलिम्स। गया दिमाग में कोई दिक्कत? मेरी बात को गलत तरीके से नहीं प्रेजेंट कीजिए, मेरी बात को अपने जैसा कीजिए, लगे ऐसे कि पापा बता रहे हैं, एक परिवार बता रहा, एक अपना बड़ा भाई बता रहा, उस एवज में लीजिएगा तो आपकी जिंदगी आज बदल जाएगी। अब यहां आने के बाद अगर ये समझ गए तो आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो गया, पीटी बचा क्या, मेंस, मेंस में Answer Writing का खेल है। जो जितना रगड़ेगा वो उतना निखरेगा। एक लाइन का आंसर है। यहां नॉलेज का कोई टेस्ट नहीं है, यहां सारा खेल राइटिंग का है। और आज भी पूरे पटना में राइटिंग कोई नहीं सिखा रहा। अब धीरे धीरे थोड़ा जब से हम लोग शुरू किए आप लोग के सहयोग से, तो अब धीरे धीरे हवा उठना शुरू हो गई पटना में। हर एक बड़ी बड़ी संस्था, फैक्ट्री तक हवा चली गई कि भाई अब बच्चों को Answer Writing करवाओ, क्योंकि शहर में सुनामी चल रही है। और आने वाला देख लीजिएगा दो से तीन महीना के बाद हर एक इंस्टीट्यूट में फ्री में Answer Writing होगा। Answer Writing का अलग से लोग पैसा लेते हैं, सात हजार, आठ हजार। क्या गलत बोलते हैं शिवम जी? आ रहा है सीजन, सीजनल आ रहा है, अब वहां भी कमाई का धंधा हो जाएगा शुरू। तू जब मेंस पढ़ा रहा था तो Answer Writing क्यों नहीं करवाया बच्चों को? क्यों नहीं करवाया? तुमने यही सोचा ना अलग से करवाएंगे, अलग से टेस्ट सीरीज नाम दे दिया गया, टेस्ट सीरीज अलग से बाहर के बच्चे देंगे। चलो बाहर के बच्चे के लिए तो सही है, लेकिन कोचिंग का बच्चा कैसे टेस्ट सीरीज में पैसा दे रहा भाई? Answer Writing करने के लिए बाबू एक काम करो अंजलि, अच्छा इसमें आई हो ना, चलो सात हजार फीस है, फिफ्टी परसेंट तुम देना, कोई बात नहीं तुम भी कर लो। क्यों फीस क्यों दी थी, क्यों दी थी, क्यों नहीं बोलती हो? Answer Writing क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि हमको पास करना ही नहीं, इसलिए नहीं बोलते हैं sujeet sir. जिस कोचिंग में जाती हो उस कोचिंग में मेंस पढ़ती हो तो Answer Writing के लिए क्यों नहीं बोलती हो उसको? खुलेआम बोलो, सामने बैठ के बोलो, वीडियो बना उसका। अब ये ड्रामा नहीं चलेगा। बेरोजगारी का सीमा जो है स्ट्रीम लेवल से क्रॉस कर चुकी है। मेंस वहीं पढ़ेंगे जहां Answer Writing सिखाया जाएगा, एकदम बेसिक से लेके हीरो तक।
नहीं आया सीखने के लिए पैसा रिटर्न दो, टाइम दो मेरा, दोनों देना होगा क्योंकि मैंने दोनों दी है तुझे। है हैसियत मांगने की? आप जैसे को तो जूता से मार मार के भगा देगा, मांग के तो देखिए तो कोचिंग वाले से। सही हूं ना? आप ही के पैसा से हीरो बना और आप ही जैसे लोगों को जूता से मार के बाहर निकाल देता, आपकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं होता। कैसे इंसान आप हैं जहां वैल्यू ही आपका नहीं हो रहा। कभी आप सोचिए ना तो शर्म से सर झुक जाएगा आपकी अपनी नजरों में कि हमारे साथ क्या होता है। जो एक जानवर के साथ होता है ना, आज वो एक युवा के साथ होता है। बिहार के हर एक युवा के साथ यही ड्रामा हो रहा है। किसी को कुछ नहीं मिलता है, कोई महंगा लेके बेवकूफ बना रहा है, कोई सस्ता दे के बेरोजगार कर रहा है। ड्रामा दोनों कर रहा है। और जो बचे हुए पीछे वाले हैं वो सब क्या है, इसी में घुल मिल के निकलते जा रहे हैं। परिवर्तन संसार का नियम है, परिवर्तन करना ही होगा। हमको नहीं चाहिए दिल्ली का टीचर, हमको नहीं चाहिए स्टैंडर्ड टीचर, हमको नहीं चाहिए बढ़िया बढ़िया टीचर, हमको व्यवस्था दो। Sujeet sir daily Answer Writing दो, डेली टेस्ट लो, वीकली टेस्ट दो, ग्रुप डिस्कशन करवाओ। अगर हैसियत नहीं है सबकी ग्रुप डिस्कशन करवाना तो छोटा छोटा बैच बनाओ, आपका सिलेक्शन ही नहीं होगा सर। कर लो कोशिश जितना करना है। जीवन से 700 दिन तो गया, अब क्या 7000 दिन गा-, गायब करोगे क्या? अंदर तक दिल हिल जाएगा कि हम किए क्या। रहते कहां हो? मुसल्लहपुर हाट में। वो सच में हाट है, वो हाट नहीं, वो सबसे बड़ा बाजार है जहां पे सांस लेने में भी घुटन फील होती है। वो नहर नहीं है, वो नाला है जहां से पूरे पटना की गंदगी वहीं बदबू देती है और वहीं हमारा युवा रहता है जो 25 साल का युवा 45 साल का दिखता है। इससे बड़ा दर्द झेल के उसके बाद भी सिलेक्शन नहीं होता। आपसे ज्यादा तो एहसास आपके बारे में मैं करता हूं, आप क्या खाक कीजिएगा? दो पैसा बचाने के लिए जहां ऑक्सीजन नहीं है वहां जाके ज्वाइन किए हुए, दो पैसा बचाने के लिए वहां जा रहे हैं जहां आपका कोई इज्जत तक नहीं है। रिजल्ट आपके सामने है जी, होगा ही, हर साल होगा, हर युग में होगा। इसे आपके सामने है। रुक जाओ, 2 महीने बाद फिर आऊंगा, 60 दिन के बाद, और फिर आपकी धड़कन को हिला के चला जाऊंगा। आपको तो प्रभाव पड़ता ही कुछ नहीं है। इसलिए प्लीज हर महीने के बाद एक बार सर्विसिंग, एक दिन नो स्टडी sujeet sir के लिए।
एक दिन Sunami guru के नाम और उस दिन पूरा सर्विसिंग। अगर सर्विसिंग करोगे तो क्या फायदा होगा? एक तो फायदा यह होगा कि कौन टीचर कहां तक पहुंचा, कहां आपकी कमी हुई, शिक्षक से बात करोगे, चाहे मैं रहूं या कोई और टीचर जो भी रहेंगे, होगा या नहीं होगा। सर्विसिंग करोगे नहीं, पता ही नहीं चलेगा। जो जैसे पढ़ा रहा वैसे पढ़ते जाओ और लास्ट में क्या पता चलेगा तेरा रिजल्ट ही नहीं हुआ। आओगे मेरे पास? शर्म से नहीं आओगे। और मैं कोशिश करता हूं खुदा को साक्षी मान के जो भी बेहतरीन टीचर हो ना उसी को यहां पे लाया जाए। आ जाइए, बैठिए। एक बात और कहूंगा, जो भी ऑनलाइन ऑफलाइन में हाथ जोड़ के, जो फीस मैंने मेंस में आपका पैंतालीस सौ रखे वो, जो फीस मेंस का पैंतालीस सौ है ऑनलाइन, अब ये पचहत्तर सौ हो जाएगा चौदह तारीख के बाद। चौदह तारीख के बाद, चौदह तारीख की रात ये फीस पैंतालीस सौ से पचहत्तर सौ चला जाएगा। बाद में मुझे कुछ मत बोलिएगा। ऑफलाइन में जो फीस इस समय पैंसठ सौ है, ये ग्यारह हजार हो रहा मेंस का। रीजन sujeet sir, दो रीजन। एक तो लड़का भी बढ़ते जा रहा है, दूसरा अच्छे अच्छे टीचर को ला रहा हूं, उनका फी जो है बहुत हाई है, और अगर यहां पे फी नहीं बढ़ाऊंगा तो मैं किसी हालत में अच्छे टीचर को नहीं ला पाऊंगा। सिंपल सा बात है। और हर एक टीचर हमारी तरफ वर्क करेंगे, उनको करना ही करना है, और सब कुछ तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके पास दे दिया हूं, आप कैसे उनको यूज कर सकते हैं। ये चीज है, लगा दो जान, इतनी मेहनत करो ना, इतना पागलपन लाओ ना कि महीना कितना भी करीब क्यों ना आ जाए, लेकिन जिंदगी में उदासी ना आए और ना आंखों में आंसू आए। क्योंकि जैसे जैसे ये महीना गुजरता चला जाएगा ना, वैसे वैसे आपको गम देता चला जाएगा। यहां पे चार पे कमान करके रखो, लगा दो जान। यहां पे डेली Answer Writing करो, नहीं भी देता हूं ना फिर भी आप लिख के लाके दिखाओ। ऐसे तो देता हूं, लेकिन कभी-कभी थोड़ा सा कभी भूल भी जाता हूं तो नहीं देता हूं, कभी-कभी ऐसा होता है। तो आपको दिया हूं क्वेश्चन बैंक, लिख के लाके दो, लिख लो, हाथ जोड़ता हूं, यही काम देगा और यही आपको मेंस तक पहुंचा देगा। इसीलिए पूरी ताकत लगा कर रखा हूं कि मेंस में इतना नंबर आ जाए ना कि इंटरव्यू में कम भी आए ना तब भी आपका सिलेक्शन हो, धरती पे कोई नहीं रोके। अरे कम से कम पैंतीस नंबर तो दोगे ही दोगे इंटरव्यू में, तब भी सिलेक्शन होगा, धरती पे कोई नहीं काट सकता आपका।
और इस बार फाइनल बता रहा हूं, 20 से 25 लड़के का सिलेक्शन दूंगा फाइनल में। कहना कि बोले थे sujeet sir, ऑनलाइन ऑफलाइन मिला के। और यह भी रेशियो बताऊंगा जमाने को कितने बच्चे को पढ़ाया था और कितना सिलेक्शन मैंने दिया। दूंगा इस बार सिलेक्शन, क्योंकि यह संस्था सिर्फ BPSC के लिए समर्पित है और किसी चीज के लिए नहीं। BPSC में टीचर भी आता है, BPSC में सीडीपीओ भी आता है, BPSC में डबल एओ भी आता है, ऑडिटर भी आता है, किसी के लिए नहीं। सिर्फ SDM DSP से नीचे का सोचना ही बेकार है, पाप है इस धरती पे। बस उसी के लिए मेरे पास आओ, इसके सिवा किसी के लिए नहीं आओ और ना कॉल करो मेरे से। क्या बस सिंपल सा लॉजिक है। अगर हमारा कॉन्फिडेंस, हमारा विश्वास और इस जिस तरीके से महंगाई बढ़ते जा रही है, जिस तरीके से हालात है sujeet sir, बस BPSC के जगह पे एसएससी, बैंकिंग, दरोगा लिख दो, कोचिंग चल जाएगा आपका, भर जाएगा लड़का, आप में तो पक्का भरेगा। लेकिन फिर भी विश्वास है, अपना संस्था सिर्फ BPSC के लिए समर्पित हो। आने वाला टाइम में हर एक मां बाप अपनी बेटिया को बोले कि अगर BPSC की तैयारी करना चाहती हो बेटी तो इनक्रेडिबल बिहार में incredible gs के पास चल जाओ, बाकी कहीं मत जाओ। बाकी लोग दूसरे तैयारी करने वाले कहीं भी जाएं, लेकिन BPSC करने वाले यहीं पे आए। इतना बना लो ब्रांड। उसी तरीके से आपको भी बताऊं, इतना ब्रांड बना लो, इतना Answer Writing में तटस्थ हो जाओ, इतना मजबूत हो जाओ ना कि सामने वाले की धड़कन को हिला कर रख दो। जब आपका कोई कॉपी चेक करे ना तो उसको एहसास हो जाए क्या चीज हम है। चले आज की क्लास को यहीं पे सर्विसिंग समाप्त कर देते हैं। एक दिन महीना में एक दिन हमारे लिए, एक दिन छुट्टी रहेगा, उस दिन पूरा सर्विसिंग करना। एक दिन सर्विसिंग करोगे, 29 दिन दौड़ोगे। एक अच्छा कॉन्सेप्ट है ना, एक दिन सर्विसिंग, जिससे आप हमारी कमी भी पकड़ पाओगे और आप अपनी भी कमी पकड़ पाओगे। और फिर हमें बात करोगे, सर थोड़ा सा और स्पीड बढ़ाइए क्लास को, सर थोड़ा स्लो रखिए सर, कोई गम नहीं।